Hey guys, welcome back to my channel.
ऐसे नरम मुलायम मक्खन की तरह मुंह में घुल जाने वाले लड्डू जिसे आप आने वाले व्रत और त्योहारों में बना सकते हैं। और इनको बनाने के लिए ना तो हमें बेसन, मैदा, सूजी, आटा ये सब कुछ भी नहीं चाहिए और ये पूरी तरह से हेल्दी हैं, खाने में बहुत ही टेस्टी हैं, साथ के साथ ही शक्तिवर्धक भी हैं। तो चलो हम शुरू करते हैं इस रेसिपी को बनाना।
इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ पे जो हरा वाला नारियल आता है जिससे पानी निकलता है वो वाला लिया। तो मैंने यहाँ पे जो ये वाला नारियल आता है तो इसकी मैंने गरी पूरी निकाल ली है और इसका जो ब्लैक वाला पार्ट होता है ना वो हमने नाइफ से निकाल दिया। तो हमने यहाँ पे इसका ब्लैक वाला पार्ट निकाल के इसके थोड़े छोटे छोटे से कट कर लिए। इन केस अगर आपके पास ये वाला नारियल अवेलेबल नहीं है तो इसकी जगह आप डेसिकेटेड कोकोनट का भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, हमने यहाँ पे एक लिया है मिक्सी का जार। तो मिक्सी के जार में हम ये सारा जितना हमने कोकोनट कट करके रखा था ना वो हम सारा डाल देंगे। और अब हम इसको मिक्सी में 2 से 3 बार चला लेंगे तो इससे बहुत ज़्यादा फाइन हो जाएगा। तो इसको हम पीस लेते हैं। तो लीजिए, हमने यहाँ पे कोकोनट को हमने यहाँ पे 2 से 3 बार मिक्सी में चला ले तो ये इसका देखिए फाइन बन के तैयार हो गया है। और हमने यहाँ पे एक पूरा नारियल का इस्तेमाल किया, मतलब ऐसे समझिए हमने यहाँ पे 1 कप नारियल लिया है। तो हम इसको एक प्लेट में निकाल ले रहे हैं। तो हमने यहाँ पे सारा नारियल निकाल लिया। अब इसको हम रख देंगे साइड में। अब हमने यहाँ पे रखी है कढ़ाई। कढ़ाई को हम हल्का सा गर्म होने देंगे। कढ़ाई यहाँ पे हल्की सी गर्म हो गई तो हमने जो नारियल पीस के रखा था ना वो हम इसी कढ़ाई में डाल देंगे। हम यहाँ पे इसको हल्का सा नॉर्मल टेम्परेचर पे भून लेंगे और हमने इसे भूनने में घी वगैरह नहीं डाला है। अगर आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ा सा घी डाल सकते हैं। हम इसको हल्की आंच पे धीरे धीरे करके भून लेंगे और इसे हम बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे। इसका हल्का सा बस मॉइस्चर, इसका मॉइस्चर ख़त्म हो जाए, हमें इतने ही इसको भूनना है। बहुत ज़्यादा भूनेंगे तो ये इसका कलर रेड हो जाएगा। मैं रेड कलर नहीं करना है इसका। और हमें चलाते रहना है, इसे डाल के छोड़ना नहीं है। यहाँ पे लगभग हमें 2 से 3 मिनट हो गए, ये हल्का सा यहाँ पे भुन गया। देखिए इसका मॉइस्चर भी ख़त्म हो जाए, जैसे इसका मॉइस्चर ख़त्म होगा वैसे वैसे ये अच्छे से भुन जाएगा। यहाँ पे देखिए अच्छे से ड्राई हो गया है। तो हम क्या करेंगे, एक प्लेट में इसको निकाल के ठंडा कर लेंगे। कढ़ाई को हमने वापस से गर्म किया और इसमें हम डाल देंगे 1 चम्मच घी। घी को हम थोड़ा सा यहाँ पे गर्म होने देंगे। घी यहाँ पे गर्म हो गया तो हमने यहाँ पे लिया है आधा कप कच्चा वाला पीनट। तो अगर चाहो तो आप इसको पहले हल्का सा ऐसे ही भून सकते हो बिना घी का। तो हम इसको डायरेक्ट इसी में भून ले रहे हैं। तो ये घी गर्म हो गया तो हम इसमें आधा कप पीनट डाल दे रहे हैं। इसको मीडियम फ्लेम पे, लो टू मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे हल्का सा, जब तक ये ब्राउन ना हो जाए।
अब यहाँ पे पीनट को देखो हमने रोस्ट कर लिया और ये थोड़े से चटकने लगे हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमने 15 से 20 काजू लिए और 10 से 12 बादाम लिए, तो हम वो इसी में डाल देंगे क्योंकि ड्राई फ्रूट बहुत जल्दी रोस्ट हो जाते हैं। तो हम इसे आधा से 1 मिनट इसी में भून लेंगे, तो इसमें घी का फ्लेवर भी अच्छा आ जाएगा और ये ड्राई फ्रूट अच्छे से इसमें भून जाएंगे। और हमें ड्राई फ्रूट डाल के इसे स्लो फ्लेम पे ही भूनना है, नहीं तो ये जलने से लगेंगे। ड्राई फ्रूट बहुत जल्दी जल जाते हैं। यहाँ पे हमने ड्राई फ्रूट को पीनट के साथ आधा मिनट भून लिया, तो इनका ये हल्के हल्के भून गए हैं। तो अब क्या करेंगे, हम गैस को यहाँ पे बंद कर देंगे और इसको प्लेट में निकाल के ठंडा कर लेंगे। हम ड्राई फ्रूट को एक प्लेट में निकाल के ठंडा कर ले रहे हैं। इसी कढ़ाई में वापस से आधा कप डाल देंगे पानी। और हमने यहाँ पे लिया है 1 कप गुड़। अगर आपके हमने गुड़ को थोड़ा छोटा छोटा टुकड़ों में तोड़ लिया है। अगर आपके पास गुड़ नहीं है तो आप पास गुड़ वाला पाउडर आता है ना, आप वो भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं।
अब यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स जो हमने भून के रखे थे और पीनट के साथ जो ड्राई फ्रूट भुने थे ये ठंडे हो गए, तो हम इनको एक जार में डाल देंगे। यहाँ पे हमने थोड़े से काजू और बादाम निकाले, तो इनको हम लंबा लंबा कट करके उसमें मिलाएंगे तो ये बहुत अच्छे लगेंगे खाने। बाकी वाले हैं इनको हम जार में डाल के दरदरा पीस लेंगे। तो लीजिए, हमने देखिए यहाँ पे अच्छे से ड्राई फ्रूट को हल्का मोटा दरदरा पीस लिया है।
हमने यहाँ पे आधा कप पानी डाला है ना गर्म होने के लिए। इसी में हम 1 कप ये गुड़ डाल देंगे। हम गुड़ को यहाँ पे मेल्ट होने देंगे। यहाँ पे हमने आँच को मीडियम रखा है। ये मेल्ट होने तक हम इसको कट कर लेंगे लंबा लंबा। जब तक हम ड्राई फ्रूट्स को लंबा लंबा कट कर लेंगे तब ये मेल्ट हो रहा है। तो अब यहाँ पे देखिए गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया और इसमें एक बॉयल भी आ गया। तो बॉयल आने के बाद हमें इसे 2 मिनट पकाना है, 2 से 3 मिनट, इससे ज़्यादा नहीं पकाना, नहीं तो ये क्या हो जाएगा, लड्डू बहुत टाइट हो जाएंगे। और हमें इसका हल्का सा चिपचिपा रखना है, हमें इसकी 1 तार या 2 तार की कोई चाशनी नहीं बनानी है। यहाँ पे ये बहुत सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है इसका। अगर ये ज़्यादा पक जाएगा तो फिर इसके लड्डू बहुत टाइट हो जाएंगे। अब यहाँ पे गुड़ को मेल्ट होने के बाद हमने यहाँ पे 2 से 3 मिनट तक इसको पका लिया। तो ये हल्का सा चिपचिपा सा है, बस हमें इसकी कोई तार नहीं बनानी। अगर ये तार बनने लगेगा तो फिर ये हार्ड हो जाएगा। देखिए हल्का सा चिपचिपा है, चिपचिपा सा पर तार नहीं बन रहा है। अब इस स्टेज पे हम डाल देंगे जो हमने कोकोनट रखा था ना ग्रेट करके, वो हम इसमें मिला देंगे। और जो हमने ड्राई फ्रूट रखे थे ना पीस के, वो भी हम इसे मिला देंगे फटाफट। और ये लंबे वाले भी हम इसमें डाल देंगे। अब इसको मिलाने के बाद हम यहाँ पे गैस को कर देंगे फटाफट बंद, नहीं तो ये फिर टाइट हो जाएंगे। बस यहाँ पे हम गैस कर देंगे बंद।
अब इसको हम अच्छे से मिलाने के बाद थोड़ा सा ठंडा करेंगे, बहुत ठंडा नहीं करेंगे, नहीं तो इनके लड्डू फिर बनेंगे नहीं। ठंडा हो गया और टाइट हो गया, तो हम इसको एक बोल में निकाल ले रहे हैं। जी हमने इसको एक बोल में निकाल लिया, हम इसके लड्डू बनाना स्टार्ट करेंगे। अब यहाँ पे देखिए ये डो ना बहुत ठंडा है ना ही गर्म है, नॉर्मल है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ पास से, एकदम परफेक्ट। तो हम इसके लड्डू बना के तैयार कर लेंगे। और हमें यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना है, जब हम गुड़ पिघलाएंगे तो इसको हमें 3 मिनट से ज़्यादा नहीं पकाना है। इसकी छोटी छोटी सी मीडियम साइज़ की बॉल्स बना लेंगे। अपने अकॉर्डिंग आप छोटे बड़े भी लड्डू बना सकते हैं। तो लीजिए मेरा एक लड्डू बनके तैयार हो गया है। इस तरह हम बाकी के लड्डू बना के तैयार कर लेंगे। आप छोटे बड़े अपने अकॉर्डिंग लड्डू बना सकते हैं। तो लीजिए हमने यहाँ पे सारे लड्डू बना के तैयार कर लिए। देखने में ये बहुत ही डिलीशियस लग रहे हैं। तो आप भी अपने घर पे इसे एक बार ट्राई ज़रूर करें, आपके घर में ही सबको बहुत पसंद आएंगे। और ये सबसे अच्छी बात तो इसकी है कि बहुत हेल्दी है, तो इसे कोई भी खा सकता है। आप इसे व्रत में भी खा सकते हैं। अब मैं इनको एक प्लेट में सर्व कर ले रही हूँ। तो आप भी अपने घर में अभी बहुत सारे त्यौहार आ रहे हैं, तो आप किसी भी त्यौहार पे इसको आप ट्राई कर सकते हैं। तो आप भी अपने घर में एक बार इसको ज़रूर ट्राई करें और आप मुझे कमेंट्स करके बताइए कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। चैनल पर अगर पहली बार आ रहे हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। मिलते हैं नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care, thanks for watching, bye bye.